तो दोस्तों आज हम Nehru जी की जो सीरीज चल रही है उसमें Nehru जी की जो Scientific temper या उनकी वैज्ञानिक जो मनोभाव था उसके बारे में हम लोग डिटेल्स में यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। Nehru was basically a scientist in his approach. देखिए Nehru जी की जो भी दृष्टिकोण था या जो भी उनकी काम करने का रवैया था या अंदाज था, उनको एक हिसाब से बोला जा सकता है कि एक वैज्ञानिक दृष्टिकोण से वो सभी चीज़ों को देखते थे, इसलिए उनको बो, बोला जाता था basically scientist in his approach. उनको वैज्ञानिक की तरह देखा जाता है या बोला जाता है। In fact, he was the first amongst the nationalist leaders who did recognize the importance of science and technology for the modernization of the Indian society. और अगर कहा जाए या देखा जाए तो हम ये कह सकते हैं कि वो मतलब जितने भी आपका राष्ट्रीयतावादी जो लीडर्स थे या नेता थे भारत में पैदा हुए हैं, उनमें से वो प्रथम थे जो कि मतलब विज्ञान को महत्व देते थे या जानते थे या मानते थे कि विज्ञान या साइंस एंड टेक्नोलॉजी का कितना इम्पोर्टेंस है मनुष्य को या भारत की जो जन जनगण है, भारतीय जो समाज है, उसको आधुनिकी उसको आधुनिक बनाने में या उसको उसके आधुनिकीकरण में विज्ञान या साइंस एंड टेक्नोलॉजी कितनी महत्व है, वो पहला एक ऐसा लीडर है कि उसकी महत्वता को मानते थे या उसको उन्होंने रिकॉग्नाइज किया था। अभी आगे देखते हैं। For modern educated Indian, and this is true as well, Nehru represented the desire to be modern and scientific in one's outlook. और एक आधुनिक मॉडर्न आधुनिक और शिक्षित भारतीय समाज या भारतीय को, and this is true as well, मतलब उसको बनने के लिए एक मॉडर्न, एक भारतीय को मॉडर्न और शिक्षित और आधुनिक बनने के लिए Nehru represent the desire to be modern and scientific in one's outlook. तो उसके लिए मन, मनुष्य को, भारत के नागरिक को आधुनिक और वैज्ञानिक दृष्टि मन, मनोभाव रखना होगा, उसको हर चीज़ को एक वैज्ञानिक दृष्टिकोण से देखना होगा, उसका चिंतन की प्रक्रिया को भी वैज्ञानिक दृष्टि वैज्ञानिक दृष्टि से ही उसको सोचना होगा या चिंतन का प्रक्रिया को भी वैज्ञानिक रूप देना होगा। और ये Nehru जी की तीव्र इच्छा थी या उनका डिज़ायर था कि सभी भारतीय को अगर मॉडर्न और एडुकेटेड बनना है, आधुनिक और शिक्षित बनना है, तो उसकी जो रवैया है उसको साइंटिफिक करना होगा। To Nehru, science constituted the very essence of life, without which he would say the modern world would have found it difficult to survive. और Nehru जी का ये मानना था जो जीवन का जो मेन एसेंस है या जो आपका बुनियाद है, जो असल जो आपका मसला है एसेंस ऑफ लाइफ, वो है आपका साइंस है, विज्ञान है। मतलब साइंस ही जीवन का मूल, मतलब उसका उत्साह है या एसेंस है, without which he would say the modern world would have found it difficult to survive. और Nehru जी ये कहते थे अगर विज्ञान के बिना जो आधुनिक जो जीवन मॉडर्न आधुनिक युग है वो बहुत ही उस वो एक मुश्किल में पड़ जाता था। मतलब विज्ञान के बिना सिवा मॉडर्न वर्ल्ड या आधुनिक जो विश्व है उसको बचना या उसको फैलने फूलने में काफ़ी दिक्कत हो जाता अगर विज्ञान ना होता, ये कहना था Nehru जी का। Science being the dominant factor in modern life, Nehru asserts must guide the social system and economic structure. और जो एक मॉडर्न आधुनिक, मॉडर्न लाइफ, आधुनिक जीवन यापन का जो एक डोमिनेंट एक मतलब बहुत ही एक प्रभावशाली जो फैक्टर है वो है साइंस। साइंस के आधार, आधार पे ही उस पे उसी के बलबूते पे ही एक मॉडर्न लाइफ निर्भर है। और Nehru इसीलिए ये जोर देते थे कि must guide the social system, जो आधुनिक युग का जो समाज व्यवस्था है, सोशल सिस्टम है, और जो इकोनॉमिक स्ट्रक्चर है, जो मापदंड है इकोनॉमिक स्ट्रक्चर का, अर्थनीति हो या समाज व्यवस्था हो, वो सभी को आपका विज्ञान से गाइडेंस लेना चाहिए, विज्ञान से मार्गदर्शन लेना चाहिए, या विज्ञान से प्रेरित होके ही जो आधुनिक समाज का जो समाज व्यवस्था या आर्थिक जो स्ट्रक्चर है वो बनना चाहिए, उस पर आधारित होना चाहिए। अभी आगे देखते हैं, emphasizing the achievements of science which include mighty and fundamental changes in numerous fields, what is the most important of all changes the development of the scientific outlook in man. तो विज्ञान की जो अचीवमेंट्स है, जो उसकी सफलताएँ हैं, उसको दर्शाते हुए, उसको एम्फसाइज करते हुए, आ, वो मतलब जो भी विश्व में वो Nehru जी कहते हैं जो माइटी जितने भी बड़े बड़े या प्रभावशाली जो और मौलिक जो चेंजेस तब्दीली आई है विश्व भर में, उसका, उसका पस मंजर में आपका विज्ञान ही है, साइंस का ही then है। और ये एक या इक्का दुक्का मतलब क्षेत्र में नहीं, विद न्यूमरस फील्ड्स, मतलब कई फील्ड्स में, कई क्षेत्र में विज्ञान का मतलब बहुत ही महान और फंडामेंटल अवदान रही, रही है, जिससे कि आपका आधुनिक फंडामेंटल चेंजेस आई है आधुनिक युग में। और the most important of all changes development of scientific outlook in man. और इन सभी में जितना भी आपका चेंजेस आई है मॉडर्न लाइफ में, ये है आपका मनुष्य में जो साइंटिफिक आउटलुक, जो वैज्ञानिक दृष्टिकोण से जो देखने, सोचने, समझने का जो एक रवैया, साइंटिफिक आउटलुक, सभी चीज़ों को साइंस के चश्मे से देखना या साइंस के नज़रिए से देखना, वही आपका जितने भी चेंजेस फंड बड़े बड़े विश्व में महान चेंजेस आई है, उसमें से एक चेंजेस है महान, एक चेंज वो है आपका डेवलपमेंट ऑफ साइंटिफिक आउटलुक या साइंटिफिक दृष्टिकोण से सभी चीज़ों को देखना। Together with the scientific method, the new outlook of man alone could offer to mankind hope and expectation of a good life and an ending of the agony of the world. और ये जो आपका जो साइंटिफिक मेथड, जो साइंटिफिक दृष्टिकोण से सभी चीज़ों को देखना और साइंटिफिक मेथड को अपनाने से ही मतलब मनुष्य को मतलब एकमात्र एक मतलब ये यही रवैया, यही सोच की प्रक्रिया ये मनुष्य को मतलब एक आशा किरण दिखा सकती है। Mankind hope and expectation of a good life, एक अच्छे एक जीवन यापन का एक good life. What is a good life? तो ये गुड लाइफ, एक अच्छा जीवन यापन के लिए एक वैज्ञानिक दृष्टिकोण और वैज्ञानिक पंथा को अपनाने से ही और ये सबल हो सकता है। और ending of the agony of the world, और दुनिया में जितने भी दुख कष्ट है वो सभी की खात्मा आपका वैज्ञानिक दृष्टिकोण से या साइंटिफिक मेथड को अपनाने से ही होगा, ये Nehru जी तर्क करते थे, Nehru argued. He was aware of the difficulties inherited in nurturing science and technology in a society where thought process were governed by traditional modes. और गा-, Nehru जी यद्यपि मो-, साइंस को या वैज्ञानिक दृष्टिकोण को बहुत ज़्यादा महत्व देते थे, लेकिन वो इससे भी वो मतलब सूचित थे, अवेयर थे कि जो भारत में मतलब डिफ़िकल्ट कितना दिक्कतें हो आ सकती है या विडंबना आ सकती है in nurturing science and technology in society, मतलब ए-, एक ऐसे समाज में साइंस विज्ञान और टेक्नोलॉजी को मतलब फैलने फूलने में कितना दि-, दिक्कतें हो सकती हैं, वो ये इससे वो आभास मतलब वो इससे जा, मतलब वो जानते थे इसका। वह the thought process govern by traditional modes. Bharat के समाज में इतनी ही मतलब आधुनिक या पित-, जो रीति नीति है या उससे जो लोग इत-, उनकी जो थॉट प्रोसेस है वो जो सामाजिक धार्मिक या जो भी आपका उनकी जो ट्रेडिशनल जो मोड्स है या जो रीति नीति है उससे वो उसकी जीवन यापन कितना एक भा-, आधुनिक एक आ-, आम भारतवासी कितना प्रभावित है, उससे उसकी थॉट प्रोसेस कितना, अ, मतलब, अ, चलता है या उसी के आधारित वो अपना जीवन यापन बिताता है। तो इसमें जब धर्म या समाज या जो उस सामाजिक जो नीति नीति से वो इतना प्रभावित है तो कि वैज्ञानिक दृष्टिकोण को अपनाना या साइंस एंड टेक्नोलॉजी को उसकी चिंतन प्रक्रिया में लाना कितना एक बड़ा कठिन का, काम हो सकता है, उससे भी वो भले मतलब परिचित थे या वो सूचित थे। और इसी, अ, मद्देनज़र जो इंडियन साइंस कांग्रेस हुई थी जो, अ, लेट थर्टीज़ को दशक में हुई थी आपका 1930, अ, के द-, अ, अंत, अंत में, the addressing the Indian Science Congress, uh, Nehru stated, Nehru ji ने वहाँ पे एक तर्क रखा था, उन्होंने ये वक्तव्य, अ, ये किया था, व्यक्त किया था, politics led me to economics and this led me inevitably to science. मतलब राजनीति में आने से मतलब वो, वो मतलब राजनीति, राजनीति ने ही उस, उनको अर्थनीति सिखाया और ये अर्थनीति ने उनको मतलब धीरे-धीरे विज्ञान की ओर उन्हें खींच लिया है। And scientific approach to all our problems and to life itself. और ये जब उन्होंने जब राजनीति, वो जब राजनीति से परिचित हुए तब उन, वो अर्थनीति, अर्थनीति से उनको जानकारी हुई, अर्थनीति से उन, वो भी परिचित हुए और उससे, उससे साथ साथ आपका उन, वो विज्ञान के साथ उन, वो उनका, अ, मतलब, अ, विज्ञान को मतलब पॉलिटिक्स को में आने से उनको इकोनॉमिक्स अपनाना पड़ा और इकोनॉमिक्स को जानने के लिए उनको साइंस अपनाना पड़ा और साइंटिफिक अप्रोच को उन्होंने अपनाया to all our problems and life itself. और उन्होंने ये माना कि साइंटिफिक अप्रोच, वैज्ञानिक जो दृष्टिकोण है वो उसी, वो भारतवासी के जितने भी प्रॉब्लम्स है और जो जीवन की जितनी भी समस्या है सभी की समाधान आपका वैज्ञानिक दृष्टिकोण से ही समाधान हो सकता है। It is science alone that could solve all these problems of hunger. और ये मानते थे कि जो ये साइंस ही एकमात्र एक उपाय है जो कि भारत के जो जितने भी भारत समाज का जो भारतवासी के जो प्रॉब्लम्स है, जैसे कि भूखमरी, हंगर, गरीबी, पॉवर्टी एंड इनसैनिटेशन, जो आपका गंदापन, जो इनसे जो अनहाइजीनिक और इनसैनि मतलब इतना तो मतलब गंदगी में जो गंदगी जो फैला हुआ था भारत समाज में, जो भारत के जो गाँवों में या शहरों में, एंड लिटरेसी और जो अशिक्षिता, जो मतलब इलिटरेसी, जो अनपढ़ता, जो मतलब लोगों की जो लिटरेसी रेट इतना कम था, और superstition and academy and and deadening custom and tradition, और जो लोगों में जो कुरीति या सुपरस्टिशन अंध अंधविश्वास था, and deadening custom and tradition, और जो लोगों को एकदम पिछड़ा बनाने वाला, पिछड़े मतलब लोगों की जो एक समाज को मार देने वाला डेडनिंग कस्टम जो रीति नीति कहते हैं, जो समाज को एकदम ख़त्म कर देना, क्या कर देने वाला, लोगों की समाज व्यवस्था को ख़त्म कर देने वाला जो रीति नीति था, कुरीति था, उस सभी से मुक्ति हमें विज्ञान से ही मिल सकता है। और vast resources running to waste of a rich country inhabited by starving people, और ये मतलब इस विज्ञान को नहीं अपनाने के लिए, मतलब वैज्ञानिक दृष्टिकोण ना अपनाने की वजह से भारत की जो जितनी भी रिसोर्सेज थे, संपत्ता संपत्ति थे, वो सभी कुछ वेस्ट हो रही है, कोई काम पे नहीं आ रही है। और rich country inhabited by starving people, और ये एक विडम्बना है। यद्यपि भारत बहुत ज़्यादा एक अमीर देश है, लेकिन उसकी जो निवासी है वो वास्तव में भूखमरी के शिकार है। मतलब यद्यपि भारत मूलतः तो एक अमीर देश है, उसमें प्राकृतिक संपदा भरपूर है, फिर भी जो वैज्ञानिक दृष्टिकोण को ना अपनाने के लिए लोगों को, लोगों की ये दुर्दशा हो रही है कि वो बिना मतलब खाने के अभाव से वो मर रहे हैं। तो ये सभी प्रॉब्लम आपका वैज्ञानिक दृष्टिकोण को ना अपनाने के लिए, साइंस को ना जानने के लिए, ना जानने से या साइंटिफिक अप्रोच को ना अपनाने से ये हो रही है, ये Nehru जी मानते थे। और साइंस या साइंटिफिक आउटलुक या साइंटिफिक अप्रोच को अपनाने से ये सभी प्रॉब्लम से हम छुटकारा पा सकते हैं। यह भारत की सभी जो आम प्रॉब्लम है, जो ख़ास प्रॉब्लम है, वो सभी से हम उभर सकते हैं, ये कहना था Nehru जी का। Nehru had never been able to absorb the religious devoutness of his mother, और उनकी माता जी यद्यपि बहुत ही एक धार्मिक महिला थे, फिर भी वो Nehru जी को जो धर्म विश्वास पे या उनकी जो धार्मिक विश्वास था उस पर उनके माता जी का जो धार्मिक प्रभाव है वो बिल्कुल ही नहीं पड़ा था। In spite of his over 30 years contact with Gandhiji, whose prophetic personality impressed everyone, Nehru continued and in fact remained agnostic. और यद्यपि मतलब Nehru जी जो भगवान के ऊपर उन, उनकी जो अनास्था या उनकी जो कोई आस्था नहीं था, तो यद्यपि Nehru जी गांधी जी के साथ उनका तीस साल से भी ज़्यादा उनका संबंध रहा है, और हम मानते मानते जानते हैं कि गांधी जी कितना धार्मिक थे और कितना एक उनका एक प्रोफेटिक, एक मतलब एक भगवान के प्रॉफिट की तरह, ये, ये एक दूत की तरह उनकी एक पर्सनालिटी थी, मतलब उनकी जो व्यक्तित्व थी, तो वो भी उन Nehru जी की जो धर्म विश्वास है या भगवान पे जो उनकी आस्था है उसको प्रभावित नहीं कर पाया था। मतलब वो पूरे जीवन काल में वो एग्नोस्टिक या भगवान पे अनास्था वाले उनकी रीति नीति या रवैया रही थी।
He was not a dogmatic or militant atheist. और वो मतलब ऐसा नहीं है कि वो भगवान पे तो अनास्था उनकी था ही, मतलब वो भगवान को विश्वास नहीं करते थे, लेकिन ऐसा नहीं है कि वो एक कट्टर और एक उग्र मतलब एथिस्ट या नास्तिक थे, मतलब बिल्कुल ही धर्म को नकारते थे या भगवान को नकारते थे या उसको मतलब एक कट्टरता के रूप में वो भगवान के विरुद्ध कर, धर्म को या भगवान की पे आस्था को विरोधिता करते थे। But he was not a spiritualist either, मतलब उनका एक मतलब और ये भी नहीं है कि वो एक स्पिरिचुअल थे या धार्मिक या स्पिरिचुअल पर्सनालिटी था उनका। इसका मतलब वो एक बीच का एक रवैया रखते थे, वो ना ही भगवान पे आस्था रखते थे और ना ही धर्म को नकारते थे। He writes, often often as I look at this world I have a sense of mysteries of unknown depths. और ये लिखते हैं, वो लिखते हैं कि जब भी मैं मतलब इस दुनिया विश्व में देखता हूँ तो I have a sense of mysteries of unknown depths, मतलब एक जो अनिश्चितता या अननोन मतलब जो ना अनजान जो एक डेप्थ है, जो विश्व की जो मिस्ट्रीज है, जो रहस्य है, वो उनको हमेशा चकित करते रही, रही है। इसका मतलब वो तो ये मानते हैं कि बहुत कुछ चीज़ है विश्व में जो कि हम मानव, मानव की समझ से बाहर है, फिर भी वो भगवान पे आस्था नहीं रखते थे। What the mysteries is I do not know, I do not call it God because God has come to mean much that I do not believe in. और यद्यपि वो जो मानते थे कि विश्व ब्रह्मांड में बहुत सारे मिस्ट्रीज है, अनिश्चितता है, मतलब बहुत सारे चीज़ हम लोगों को, हम लोगों की मनुष्य ज्ञान से बाहर है, फिर भी ये सभी चीज़ों को वो मतलब भगवान का रूप या भगवान का नाम नहीं देना चाहते हैं, क्योंकि God has come to mean much that I do not believe in, क्योंकि जो भी भगवान का जो भी व्याख्या है या जो भी उन्होंने मीनिंग जाना है वो मतलब उनको उन उस भगवान पे उनकी अनास्था को मतलब और भी दृढ़ करता है। वो उसको मतलब भगवान की जो भी डेफिनेशन उनको मिला है वो जाना है, उससे वो भगवान पे आस्था नहीं रखते हैं। But what he could call spiritual, the term that he used often, was nothing but one that was subscribed to moral or ethical, and Nehru was only in that narrow sense religious, religious in the framework of science. और Nehru जी की दृष्टिकोण से जो भी आध्यात्मिक है या स्पिरिचुअल है, the term ही मतलब वो जो टर्म से वो परिचित थे या आध्यात्मिक मतलब जो भी आध्यात्मिक ज्ञान या जो नॉलेज था उनका, was nothing but one that वो सब्सक्राइब टू मॉरल और जो नैतिकता या मॉरलिटी पे एथिकल नैतिकता या मतलब मॉरलिटी पे आधारित है। And Nehru was only in that sense religious, religious the framework of science, मतलब वैज्ञानिक दृष्टिकोण से, वैज्ञानिक मापदंड से ही वो एक धार्मिक थे और वो सिर्फ मॉरलिटी पे या लोगों की नैतिकता पे ही आधारित था, और वो भी आपका एक विज्ञान की दृष्टिकोण से, विज्ञान की जो मापदंड पे सीमित था। मतलब उनके लिए धर्म मतलब धर्म विश्वास, धर्म पे विश्वास रखना मतलब लोगों को मॉरल बनना है या एथिकल बनना है, उस और वो उससे अलावा कुछ नहीं है। साइंस वाज Nehru's मंत्रा, और Nehru जी की जो एकमात्र मंत्र था या ये था विज्ञान, ये कहते हैं वैज्ञानिक Nehru जी का ये धर्म था या मंत्र था। Science as a way of observation and precise knowledge and deliberate reasoning. So मतलब वैज्ञानिक science as a way of observation मतलब वैज्ञानिक दृष्टिकोण से ही सभी चीज़ों को देखना, जानना, परखना एंड प्रिसाइज नॉलेज और उस सटीक ज्ञान को आ, आ, मतलब लेना या सटीक ज्ञान को जानना या आहरण करना एंड डेलिबरेट रीजनिंग और लोगों की स्वेच्छा जो रीजनिंग है, सोचने समझने की जो ज्ञान है, जो काबिलियत है, उसी से सभी चीज़ों को परखना या सटीक नॉलेज को आहरण करना, उसको ग्रहण करना, उसको लेना और सभी चीज़ों को ऑब्जर्व करना, ये सभी चीज़ Nehru जी के हिसाब से धर्म के समान था या धार्मिक समाधान, धर्म के समतुल्य था। तो दोस्तों ये था Nehru जी की कॉन्सेप्ट ऑफ आपका या Nehru जी की Scientific temper या वैज्ञानिक दृष्टिकोण। तो आशा करता हूँ आप लोगों को अच्छा लगा है। अच्छा लगा है तो लाइक कमेंट कीजिएगा और कुछ डाउट्स है तो कमेंट सेक्शन में लिखिएगा। आज के लिए इतना ही, थैंक यू.